रिटेल में बेहतरीन रिकवरी देखने को मिल रही है। इनफैक्ट कोविड की जो पहली लहर थी उसके बाद लॉकडाउन जो रहा और फिर दूसरी सेकेंड वेव जो कोविड की आई और फिर लॉकडाउन खुलने के बाद इन दोनों को अगर कंपेयर करेंगे तो जब प्रतिबंध खुलते हुए दिखे बेहतर रिकवरी अब फिलहाल देखने को मिल रही है। दूसरी लहर के बाद इकोनॉमी खुलने से अब फैशन रिटेल सेगमेंट में हम रिकवरी का मोड देख रहे हैं। जुलाई अगस्त में प्री कोविड स्तर से 70 से 85 प्रतिशत की रिकवरी देखने को मिली है। इकरा की रिपोर्ट है जिसमें यह बताया गया है। ऑनलाइन रिटेल सेल्स को काफी ज्यादा अब रेफरेंस मिलता हुआ काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है। सालाना आधार पर यहां पर 50 प्रतिशत की बढ़त दर्ज हुई है। फ्लिपकार्ट जैसी बड़ी कंपनियों का भी ये मानना है कि ऑनलाइन सेगमेंट पर लोगों का भरोसा बढ़ता हुआ दिख रहा है। ऑनलाइन फैशन में नए शॉपर्स की एंट्री जो है उसमें 40 प्रतिशत की बढ़त देखने को मिली है। एफ वाई ट्वेंटी टू में नए स्टोर्स एडिशंस पर कंपनियों ने करीब 45 प्रतिशत यानी कि 45 परसेंट खर्च किए हैं। एक्सपेंसेस नए स्टोर्स और यहाँ पर ऑनलाइन ट्रेंड को बढ़ाने पर कंपनियां फोकस कर रही हैं। त्योहार आने वाले हैं, त्योहारी सीजन में बिक्री बढ़ने के पूरे अनुमान हैं क्योंकि लोग अब ज्यादा पसंद कर रहे हैं स्टॉक यहाँ पर ऑनलाइन सेल्स भी करना और साथ ही शॉप्स पर जाकर भी खरीदारी करने के बारे में लोग सोच रहे हैं। फैशन सेगमेंट की दो दिग्गज कंपनियां हैं, एबी फैशन और ट्रेंट। इनकी अगर बात करें एफ वाई नाइनटीन से लेकर एफ वाई ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के एक्सपेक्टेशंस भी अगर देखें तो यहाँ पर आपको बढ़ता क्रम ही देखने को मिलेगा। चाहे इनकी आय देखें, ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की स्थिति देखें या मार्जिन्स भी देखें, दोनों कंपनियों ने शानदार प्रदर्शन किया है। सेक्टर के लिए कुछ चुनौतियां जरूर हैं। कोरोना की अगर तीसरी लहर आ जाती है तो फिर भारी प्रभाव इस सेगमेंट पर पड़ता हुआ दिख सकता है। केसेस अगर अक्टूबर नवंबर में थोड़े भी बढ़े तो फिर ये जो फेस्टिवल सीजन का फायदा है कंपनियां नहीं देख पाएंगी। रेवेन्यू का 40 प्रतिशत नुकसान यहां पर होने की आशंका है। रिटेल सेक्टर में कुछ खर्च है, material cost, rental, employee cost, promotional expenses, इससे जूझना है सेगमेंट को। ये एक चुनौती है जिसको अब, अब सेगमेंट को देखना है। लेकिन इन सब के बावजूद फिलहाल स्थिति जो है बेहतर है और Monte Carlo, Trent, AB fashion जैसे तमाम शेयर्स के पिछले छह महीने के ट्रेंड अगर आप देखेंगे करीब 30 से लेकर 70 प्रतिशत की बढ़त सिर्फ और सिर्फ छह महीनों में इन फैशन रिटेल stocks ने दिखाई है। तो तमाम रिटेल सेक्टर से जुड़े stocks पर जरूर नजर।